नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर के बारे में। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को छः रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है, तो जिनके पास भी शेयर है उनको प्रति शेयर के हिसाब से छः रुपये का डिविडेंड मिलेगा। जो हमारे साथी फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। ये जो आपके सामने रिजल्ट प्रस्तुत हो रहे हैं ये कंसोलिडेटेड है और उसमें जो आंकड़े हैं वो लाख में हैं। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर टोटल इनकम की। तो मार्च क्वार्टर बीस में जो इनकम थी वो चौदह हज़ार आठ सौ बावन लाख की थी, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में तेरह हज़ार चार सौ बत्तीस लाख की हो गई और मार्च इक्कीस क्वार्टर में तेरह हज़ार एक सौ बयालीस लाख की हो गई। तो यहाँ पर हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में टोटल इनकम घटते हुए नजर आ रही है। अब हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में देखते हैं तो दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी हमें इनकम घटते हुए नजर आ रही है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं तो मार्च बीस क्वार्टर में ग्यारह हज़ार इकतालीस लाख के एक्सपेंसेस थे, जो कि दिसंबर बीस में दस हज़ार एक सौ छत्तीस लाख के हो गए और मार्च इक्कीस में नौ हज़ार पाँच सौ नब्बे लाख के हो गए। तो यहाँ पर हमें टोटल एक्सपेंसेस की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में तो वो घटते हुए नज़र आ रहे हैं। और अगर बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की तो वहाँ पर भी हमें टोटल एक्सपेंसेस जो है वो घटते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो हमें इनकम जो है, इनकम ईयर ऑन ईयर में घटते हुए नज़र आ रही है और एक्सपेंसेस भी ईयर ऑन ईयर में घटते हुए नज़र आ रहे हैं। अब हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देख लेते हैं। तो बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। तो मार्च क्वार्टर बीस में तीन हज़ार आठ सौ ग्यारह लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में तीन हज़ार दो सौ छियानवे लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में तीन हज़ार पाँच सौ बावन लाख के हो गए। तो यहाँ पर प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है ईयर ऑन ईयर में घटता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। सातवें नंबर पॉइंट को देखते हैं, प्रॉफिट फॉर द पीरियड या प्रॉफिट फॉर द ईयर को। तो मार्च बीस क्वार्टर में दो हज़ार आठ सौ चौदह लाख के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में दो हज़ार चार सौ बयासी लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर की बात करें तो दो हज़ार सात सौ पैंतीस लाख के हो गए। तो यहाँ पर हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की यानी कि दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट जो है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो अगर ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो कंपनी और शेयर होल्डर्स दोनों के लिए चिंता का, का विषय है कि ईयर ऑन ईयर में नेट प्रॉफिट घटे हैं, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रॉफिट जो है वो बढ़े हैं। अब हम बात करते हैं कंपनी के एसेंशियल्स की। तो मार्केट कैप है एक हज़ार सात सौ उनचास दशमलव चार एक करोड़ का। नंबर ऑफ शेयर्स जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो दो दशमलव नौ जीरो करोड़ है। शेयर का पीवी रेशियो दो दशमलव आठ दो प्रतिशत का है और डिविडेंड यील्ड एक दशमलव चार नौ प्रतिशत का है। कैश रिजर्व की बात करते हैं तो बहत्तर दशमलव सात आठ करोड़ के कैश रिजर्व हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग सड़सठ दशमलव पाँच नौ प्रतिशत है। सेल्स ग्रोथ आठ दशमलव नौ पाँच प्रतिशत का है और आर ओ सी चौबीस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत का है। एंटरप्राइज वैल्यू की बात करते हैं तो एक हज़ार छः सौ छिहत्तर दशमलव छः तीन करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। अगर शेयर का पी रेशियो देखें तो चौदह दशमलव चार आठ का है।
तो पी काफ़ी ठीक नज़र आ रहा है यहाँ पर। फेस वैल्यू दस रुपये है और बुक वैल्यू दो सौ तेरह रुपये छियासठ पैसे है। कंपनी में कर्जे की बात करें तो जीरो दिखाई दे रहे हैं, तो ये काफ़ी अच्छा है कि कंपनी जो है कर्ज मुक्त है, डेब्ट फ्री है। ईपीएस की बात करते हैं तो इकतालीस रुपये उनसठ पैसे है, आर ओ उन्नीस दशमलव दो तीन प्रतिशत का है और प्रॉफिट ग्रोथ बाईस दशमलव दो दो प्रतिशत का है। अब हम आज के दिन के लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करते हैं तो छः सौ एक रुपये आज के दिन का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है। आज के दिन की परफॉर्मेंस को देखें तो माइनस एक दशमलव तीन आठ प्रतिशत और फिफ्टी टू वीक्स हाई को देखते हैं तो सात सौ पचपन रुपये है, जो कि सात अक्टूबर दो हज़ार बीस को बना था। और अगर हम बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स लो की तो दो सौ इकतीस रुपये पैंसठ पैसे, जो कि दस जून दो हज़ार बीस को बना था। इस प्रकार हमने कंपनी एसेंशियल्स को देखा है, शेयर प्राइस को भी देख लिया है। अब हम डिलीवरेबल क्वांटिटी को देख लेते हैं कि कितने प्रतिशत की डिलीवरी उठाई गई, तो वो है पचपन दशमलव तीन एक प्रतिशत की, यानी कि जितने भी शेयर ट्रेड हुए उसमें से आधे से अधिक, यानी कि पचपन प्रतिशत के आसपास शेयर की, की डिलीवरी शेयर होल्डर्स के द्वारा उठाई गई है। अब हम पिछले चार वर्षों के परफॉर्मेंस को भी देख लेते हैं। तो बात करते हैं दो हज़ार सत्रह में कंपनी का रेवेन्यू था चार सौ चार करोड़ का, जो कि दो हज़ार अठारह में बढ़कर हो गया चार सौ चालीस करोड़, दो हज़ार उन्नीस में फिर से बढ़ा और पाँच सौ ग्यारह करोड़ का हो गया, दो हज़ार बीस में पाँच सौ अंठावन करोड़ का हो गया। तो यहाँ पर हमें रेवेन्यू लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम बात करते हैं प्रॉफिट की, तो दो हज़ार सत्रह में छियासठ करोड़ के प्रॉफिट थे, जो कि दो हज़ार अठारह में घटकर बासठ करोड़ हो गए, दो हज़ार उन्नीस में ये बढ़कर चौहत्तर करोड़ हो गए, दो हज़ार बीस में अट्ठासी दशमलव नौ नौ यानी कि नवासी करोड़ हो गए। तो यहाँ पर हमें जो है सत्रह से अठारह में तो कमी होती नजर आ रही, लेकिन अठारह से उन्नीस, उन्नीस से बीस में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है प्रॉफिट्स में। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं तो प्रमोटर्स की होल्डिंग्स जून बीस में थी सड़सठ दशमलव पाँच नौ प्रतिशत, जो कि अभी भी बनी हुई है। एफ I S की होल्डिंग छः दशमलव तीन पाँच प्रतिशत से बढ़कर छः दशमलव नौ पाँच प्रतिशत हुई है, तो यहाँ एफ I S की होल्डिंग्स बढ़ी है। डी I S holdings की बात करें तो एक दशमलव सात सात से घटकर जीरो दशमलव सात छः प्रतिशत की हुई है और पब्लिक होल्डिंग चौबीस दशमलव तीन जीरो प्रतिशत से चौबीस दशमलव सात एक प्रतिशत हुई है। तो यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग्स में वृद्धि हुई है। तो इस प्रकार हम कंपनी के रिजल्ट्स को देखते हैं तो ईयर ऑन ईयर में हमें प्रॉफिट कम होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये काफ़ी निराशाजनक है और चिंता की बात भी है कि पिछले ईयर की तुलना में, पिछले क्वार्टर की तुलना में जो है परफॉर्मेंस कंपनी ने अपना बरकरार नहीं रख पाई है। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।